एक मई को मजदूर दिवस मनाया जाता है और यह मजदूर दिवस दरअसल कार्य कम प्रतीकात्मक अधिक होता है, क्योंकि आज के दिन भी जब कोई लोग, कोई व्यक्ति, कोई मजबूर, कोई मजदूर, कोई श्रमिक, कोई कर्मचारी जब अपने मेहनत के बल पर पैसा कमाने के लिए मजबूर ही है तो फिर आज के दिन का औचित्य कितना है, यह तो खुद समझने वाली बात है। चिंतन करने की ज़रूरत है, इस पर मंथन करने की ज़रूरत है कि आज एक मई को मजदूर दिवस की यदि अवकाश भी दे दी जाती है तो कितने मजदूर वास्तविक अर्थों में अवकाश में रहते हैं। आपने कई बार हड़ताल के दौरान, जुलूस के दौरान, प्रदर्शन के दौरान, श्रमिकों के स्थिति के दौरान ऐसी बातें सुनी होगी, चाहे जो मजबूरी हो मांगे हमारी पूरी हो, दुनिया भर के मजदूर एक हो, एक ऐसा नारा बना जिन्होंने कि व्यवस्था को बदलने की कवायद की। पर दुनिया भर के मजदूर सौ साल पूर्व भी एक नहीं थे और आज भी एक नहीं है। आपने यह भी नारा सुना सुना होगा, जो हमसे टकराएगा मिट्टी में मिल जाएगा, जो हमसे टकराएगा चूर चूर हो जाएगा। पर मजदूर की शक्ति आज भी इतनी संगठित नहीं हो सकी है कि उससे टकराने वाले चूर चूर हो जाए। भले ही मजदूरों के हित में सरकारें समय समय पर तरह तरह के नियम, कानून, कायदे, सम, उसके काम के घंटे, उसके बुनियादी सुविधा, उनके अधिकार के लिए तरह तरह के कानून बनाते रहे हों, लेकिन इसके साथ साथ यह भी देखी जाती है कि वे कहीं न कहीं वो निश्चित वातावरण में काम करते हैं, व्यवस्थापूर्वक काम करते हैं। श्रमिक की आवश्यकता तो न सिर्फ श्रमिकों को है बल्कि मानव समाज को है, देश को है। अगर श्रमिक श्रम नहीं करेंगे तो रोजी रोटी होगा कैसे, समाज में विकास होगा कैसे, देश में तरक्की होगी कैसे? मजदूर मज, तो जरूरी है, मजदूरी तो जरूरी है। अब सवाल यह है कि सिर्फ शारीरिक श्रम से जो हम अर्जन करते हैं वही मजदूरी है, या हम मानसिक रूप से जब हम परिश्रम करते हैं उसके बाद जो अर्जन करते हैं वह भी मजदूरी है। हम यहाँ पर दोनों तरफ से, दोनों तरह से पैसे कमाते हैं। जब आप अपना समय देते हैं, कुछ उसके बदले में इनकम प्राप्त करते हैं, तो वह तो मजदूरी है, चाहे वह मिट्टी में काम करने वाला मजदूर हो या ऑफिस में फाइल ढोने वाला मजदूर हो, वो भी तो दोनों तो मजदूर ही है।
यह अलग बात है कि सूट बूट पहने लोग अपने आप को उस मिट्टी से सने मजदूर की श्रेणी में खुद को रखना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन कोई यदि कॉरपोरेट कल्चर का ही कर्मचारी क्यों नहीं हो, यदि वह समय देकर, अपना समय देकर, अपना श्रम देकर, अपना मानसिक श्रम देकर यदि वो चाहे जितना अधिक कमा ले तो वह भी तो कहीं न कहीं मजदूर ही कहलाता है। बात संगठित सेक्टर क्षेत्र की हो या असंगठित क्षेत्र की, हम काम करते हैं, पैसे कमाते हैं तो हम तो श्रमिक की श्रेणी में ही रखे जाएँगे। भारत में मजदूर दिवस मनाने की प्रथा के सौ वर्ष पूरे हुए हैं। सबसे पहले 1923 में चेन्नई में भारतीय मजदूर किसान पार्टी के द्वारा मजदूर दिवस मनाया गया। कहा जाता है कि कॉमरेड सिंगार बेलू चेट्टियार की पहल पर मजदूर दिवस मनाया गया था। उस समय लेबर किसान पार्टी ऑफ हिंदुस्तान के द्वारा ऐसा किया गया था। और उसके पूर्व भी, हालाँकि हम अगर देखें तो 19वीं सदी में ही अठारह सौ चौरासी में भी बात करते हैं तो मुंबई में कपड़ा मिल मजदूरों ने कार की स्थिति में सुधार को की मांग को लेकर आवाज़ उठाए थे, मजदूर संगठन बनाया और मजदूर आंदोलन क्रम से कई बार ऐसी स्थिति हुई कि मजदूर आंदोलन की भी नौबत आई। 1877 में देखते हैं नागपुर में एम्ब्रेस मिल में मजदूर की दर बढ़ाने के लिए हड़ताल का जिक्र आता है। अठारह सौ बेरासी और 1890 में बम्बई और मद्रास में भी हड़तालें दिखती है। और उसके बाद 1908 में लोकमान्य तिलक की भी गिरफ्तारी श्रम आंदोलन के दौरान हुई थी। और भारत में ट्रेड यूनियन का उसके बाद हम देखते हैं कि ट्रेड यूनियन एक्ट 1926 में पारित होता है। उसके बाद क्रमशः इसमें कई तरह के बदलाव भी हुए। खैर अगर हम भारत के अलग से बाहर अंतर्राष्ट्रीय दुनिया में देखते हैं तो यह मजदूर दिवस अमेरिका की देन है, वहीं से यह आया है। शिकागो में उन्नीस सौ अठारह सौ छियासी, एक मई उन्नीस सौ एक मई अठारह सौ छियासी को एक ऐसी घटना घटी कि अमेरिका में मजदूर यूनियनों ने काम के बदले आठ घंटे ही काम रखने के लिए हड़ताल कर दिया था। वहाँ एक बम धमाका होता है, उसके बाद कुछ लोग मारे जाते हैं, पुलिस द्वारा गोली चलाई जाती है और तभी से यह मजदूर दिवस मनाने की प्रथा अंतर्राष्ट्रीय जगत में देखी जाती है। उसके पूर्व भी हम देखते हैं तो मजदूर पर एक बंधुआ मजदूर और जबरदस्ती काम करना, दरअसल जो हमारी सामंती व्यवस्था थी न सिर्फ भारत में बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर देखें तो श्रम को लेकर, शोषण को लेकर मजदूरों की दशा व्यथा सब दिन एक जैसी रही है, हर जगह रही है, हर जगह उसका शोषण होते रहा है। ऐसा नहीं कि सिर्फ ये इंडिया की ही बात है, अफ्रीका की बात करें या यूरोपियन देशों की ही बात करें तो मजदूर के साथ मजबूर ऐसा काम, शोषण ऐसा काम किया जाते रहा है। और संविधान, जब से लोकतांत्रिक संविधान बना अपने देश में, अगर कहें स्वतंत्रता समानता की बात हुई, शोषण के विरुद्ध अधिकार हुई की बात हुई, बाल श्रम निषेध की बात हुई, तो यहाँ पर फिर शक्ल सूरत बदला। और हालाँकि अंतर्राष्ट्रीय स्थिति में भी वही स्थिति थी, गुलामी प्रथा, दास प्रथा, लोगों को बेचे जाने की प्रथा। तो यहाँ पर जाहिर है उनका इतना अधिक शोषण होता था कि काम के घंटे का कोई औचित्य ही नहीं होता है। सोलह सोलह घंटे काम करना पड़ता था। और समाजवादी व्यवस्था जब से स्थापित हुई राजतंत्र के बाद, तो वहाँ पर फिर थोड़ा बदलाव का एक सूचक बना। हम देखते हैं कि 1810 में ब्रिटेन में सोशलिस्ट पार्टी संगठन द्वारा न्यू लेनार्क में रॉबर्ट ओवेन के नेतृत्व में 10 घंटे काम की मांगें उठाई जाती है। उसके बाद यह भी देखते हैं कि एक नारा उस समय 24 घंटे में 8 घंटे काम, 8 घंटे आराम और 8 घंटे मनोरंजन का भी नारा दिया गया। अठारह तक मजदूर को सिर्फ इतना था कि 10 घंटे तक ही काम दिया गया था। हम यह भी देखते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में 21 अप्रैल अठारह सौ छप्पन को स्टोमेंसन और मेलबोर्न के आसपास कई जगह आठ घंटे काम को लेकर उन लोगों ने हड़ताल प्रदर्शन किया। और फिर जेनेवा कन्वेंशन की जब बात होती है तो वहाँ भी मजदूरों ने अपनी आवाज़ बुलंद की। और यह जब अमेरिका में मजदूर, जो आज हम अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस एक मई को मनाते हैं, इसकी पूरी कहानी यह है कि अठारह सौ छियासी की बात है। उसके पहले वहाँ पर जो घटना हुई उसकी पृष्ठभूमि यह रही कि हार्वेस्टिंग मशीन कंपनी संयंत्र कंपनी था, वहाँ हड़ताल किया गया और वहाँ पुलिस की गोली से कुछ लोग मारे चले गए हड़ताली कर्मचारी। उसके बाद अमेर शिकागो अमेरिका में है, वहाँ हे मार्केट में फिर मजदूरों ने अपना प्रदर्शन किया। उसके बाद उसी संघर्ष की याद में एक मई को मजदूर दिवस मनाने की प्रथा शुरू हुई और यह आज भी मनाई जा रही है। हम बड़े ही विडंबना भरी स्थिति देखते हैं, एक ओर मजदूरों के लिए काम की बात आज अधिकार की बात करते हैं, दूसरी ओर स्थिति तो आज यह भी है कि आज भी न सिर्फ मजदूरों की बेहतरी के लिए आवाज़ उठाई जाती है, बल्कि
आज बात सिर्फ श्रमिकों की स्थिति की नहीं होती है, बल्कि आज काम करने का अधिकार के लिए भी लोग लड़ाई लड़ रहे हैं। और यह बात है कि काम करने, सिर्फ काम करने का अधिकार की बात नहीं होती है, बल्कि गरिमा के साथ काम करने का अधिकार। सिर्फ उचित मजदूरी ही नहीं, उचित घंटे ही नहीं, बल्कि उचित सम्मान के साथ। और आज जबकि देश के संदर्भ में अगर देखते हैं तो लगभग 20 करोड़ युवा है, कामगार है और इस तरह ये कार्य बल के रूप में देश की तकदीर बदल सकते हैं, न सिर्फ अपना विकास कर सकते हैं, देश का विकास कर सकते हैं। इन लोगों से किस तरह सम्मानपूर्वक योग्यता के अनुसार काम दिया जाए, यह नीति नियामकों के लिए आज भी चुनौती बनी हुई है। नई अर्थव्यवस्था की बात करें, नई राष्ट्र निर्माण की बात करें या विविधता भरी अपनी संस्कृति को सजाने संवारने की बात कहें, आज भी श्रमिक दिवस कई तरह के विडंबनाओं, विरोधाभासों से ग्रसित दिखता है। इस विशेष करके इस परिप्रेक्ष्य में कि आज भी मजदूरों की स्थिति यह है कि उसे यह पता नहीं है कि आज मजदूर दिवस भी है और उसे यह पता भी नहीं है कि यह क्यों मनाया जा रहा है। उसे यह पता भी नहीं है कि हमारे अधिकार क्या हैं और जिन्हें पता है अगर वे भी काम करने को मजबूर हैं तो फिर कहीं न कहीं मजदूर दिवस पर प्रश्न चिन्ह तो उठता ही है। आज आवश्यकता है श्रमिक का सम्मान करने की, श्रमिक को सम्मान, आर्थिक सामाजिक सुरक्षा देने की, क्योंकि कुछ भी देश निर्माण की बात करें अथवा समाज निर्माण की बात करें, श्रमिकों के योगदान के अलावा यह हमारी मानव सभ्यता विकास नहीं कर सकती है। इसलिए आज के दिन, श्रमिक दिवस के दिन सभी श्रमिकों के प्रति सम्मान व्यक्त करना हर एक इंसान का नैतिक कर्तव्य अवश्य होना चाहिए।